Hello dear aspirants, welcome back to our YouTube channel BodhisattvaPCS। आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक है Bihar census अर्थात बिहार जनगणना 2011। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ बिहार गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम में दो से तीन प्रश्न जो है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जरूर पूछे जाते हैं और you are heading toward sixty seven BPSC pre re examination, तो इस लिहाज से यह टॉपिक और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आप इसे शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना, काफ़ी क्विक revision करने वाले हैं। प्रीवियसली आपने कहीं से पढ़ रखा भी होगा, तब भी आप इससे revision जरूर करना my dear friend. चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबा देना ताकि कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। ठीक है, चलिए इसमें जो आ, पहला टॉपिक है आपको बताना चाहूँगा। इसमें बताया गया है कि बिहार की जो प्रथम जनगणना है 1873 में कराई गई थी। ये अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, कई बार बीपीएससी के द्वारा पूछा जाता है। तो बिहार की प्रथम जनगणना 1873 में कराई गई थी, लेकिन क्रमबद्ध जनगणना की शुरुआत जो है 1881 में वायसराय लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुआ था। अब आप नीचे कमेंट करके बताओ कि भारत में प्रथम जनगणना किस वायसराय के कार्यकाल में हुआ था। जननांकीय संक्रमण सिद्धांत जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है एक जनसंख्या का जब हम स्टडी करते हैं, इसका प्रतिपादन जो है डब्ल्यू एम थॉम्सन ने किया था। ध्यान में रखिएगा, किसने किया था? डब्ल्यू एम थॉम्सन ने किया था। जनगणना 2011 के अनुसार बिहार की जो टोटल जनसंख्या है यह है दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन। ठीक है, प्रेजेंट डाटा नहीं है ये, 2011 के अनुसार जो है बिहार की जनगणना है, आ, उस उसी का अनुसार जो टोटल पॉपुलेशन है बिहार का ये बताया जा रहा है। यदि इस लिहाज से देखें तो यह देश की कुल जनसंख्या का 8.6% बनता है। आगे बढ़ते हैं, राज्य का क्षेत्रफल देखें तो ये चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो देश के कुल क्षेत्रफल का 2.86% बनता है अपना। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे कम भूमि पे जनसंख्या दबाव कितना है आप इन दो लाइनों से आराम से समझ गए होंगे। जनसंख्या के आधार पर राज्य का देश में तीसरा स्थान है। प्रथम दो राज्य कौन से हैं नीचे कमेंट करके आप जरूर बताओ। देखिए 2001 से 11 के बीच जो ग्रोथ रेट था, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट या यूं कहे कि राज्य की दशकीय वृद्धि दर जनसंख्या की, ये 25.4% थी। कुल साक्षरता की बात करें अर्थात टोटल लिटरेसी की बात करें तो बिहार अभी भी लोअर राज्यों में आता है, इकसठ दशमलव आठ फीसदी रही है जनगणना 2011 के अनुसार। मेल की जो लिटरेसी रेट है इकहत्तर दशमलव दो और फीमेल की चौवन दशमलव पाँच प्रतिशत के बराबर है। ठीक है, वहीं अनुसूचित जाति की संख्या कुल जनसंख्या का पंद्रह दशमलव नौ फीसदी है देश में, इस लिहाज से बिहार का जो है तीसरा स्थान है।
अनुसूचित जनजाति की बात करें तो इसकी संख्या जो है राज्य की जनसंख्या का एक दशमलव तीन फीसदी के बराबर है और देश में अनुसूचित जनजाति के मामले में राज्य का अर्थात अपने राज्य का बिहार का जो है पंद्रहवां स्थान है। जनसंख्या में यदि धार्मिक समुदायों का क्रम देखें, धार्मिक समुदाय की बात कर रहे हैं तो हिंदू इसमें प्रथम स्थान पे आते हैं, मुस्लिम की उनके बाद जनसंख्या है द्वितीय स्थान, सिख तृतीय, ईसाई चतुर्थ, बौद्ध और जैन जो है पाँचवें नंबर पे दोनों एक दूसरे के बराबर हैं। यदि ग्रामीण जनसंख्या की बात करें तो बिहार में ग्रामीण जनसंख्या अट्ठासी दशमलव सात फीसदी है और शहरी जनसंख्या ग्यारह दशमलव तीन फीसदी के बराबर है। शहरीकरण भी लगभग बिहार में ग्यारह दशमलव तीन फीसदी ही था 2011 के अनुसार। जनघनत्व की बात करें तो ये 1106 किलोमीटर प्रति स्क्वायर था। लिंगानुपात 918 अर्थात सेक्स रेशियो, लेकिन अभी जो है वर्तमान का डाटा है इसमें बताया गया है कि सेक्स रेशियो जो है बिहार का बढ़ गया है, यह 1090 के बराबर हो गया है। वहीं प्रजनन दर की बात करें तो ये तीन फीसदी के बराबर है। अब कुछ इंपॉर्टेंट स्टेट्स का जो डिस्ट्रिक्ट है उनका स्टेटस देख लेते हैं कि किसकी जनसंख्या अधिक है, किसकी कम है, साक्षरता दर किसकी अधिक है, किसकी कम है, ऐसा। देखिए जो सर्वाधिक जनसंख्या की बात करें तो सर्वाधिक जनसंख्या जो है इस मामले में पटना जो है अपना प्रथम स्थान पे है, अर्थात राज्य की राजधानी। वहीं सबसे कम जनसंख्या, जब हमने सर्वाधिक देखा तो सबसे कम देखेंगे तो सबसे कम जनसंख्या जो है यह शेखपुरा की है। देखिए कभी भी ऐसे मैप डेटा स्टडी करो ना जिसमें मैप देखना अनिवार्य है, तो आप मैप देख के याद करो, क्योंकि जो विजुअल इफेक्ट होता है आपके दिमाग पे ज़्यादा दिन तक रहता है। तो सर्वाधिक जनसंख्या पटना की, लिस्ट जनसंख्या सबसे कम जनसंख्या जो है यह शेखपुरा की है। सबसे अधिक साक्षरता दर की बात करें, यहाँ पे कॉर्नर पे देखिए तो मेल और फीमेल दोनों मिला के जो है रोहतास इसमें प्रथम स्थान पे है। वहीं लिस्ट साक्षरता दर की बात करें तो पूर्णिया जो है सबसे निचले स्थान पे है, जहाँ पे मेल भी सबसे कम साक्षर हैं, लेकिन सबसे कम फीमेल साक्षरता दर की बात करें तो ये सहरसा में है। ठीक है, ध्यान में रखिएगा, ये कंफ्यूजिंग हो सकता है यदि बीपीएससी क्वेश्चन पूछे तो इन दोनों का जो है मेल और फीमेल का लिस्ट साक्षरता दर, मेल का तो पूर्णिया में ही है लेकिन फीमेल का सहरसा में है, ये ध्यान में रखना, ठीक है। <coughs> सॉरी फ्रेंड। वहीं यदि सेक्स रेशियो अर्थात लिंगानुपात की बात करें तो सर्वाधिक लिंगानुपात जो है गोपालगंज का है। कहाँ का है? गोपालगंज का। तब सर्वाधिक पढ़ लिए तो न्यूनतम कहाँ का है? न्यूनतम लिंगानुपात मुंगेर का है, ठीक है, ध्यान में रखना। न्यूनतम जनघनत्व की बात करें तो कैमूर में सबसे न्यूनतम जनघनत्व है। वहीं सर्वाधिक जनघनत्व की बात करें तो शेवर में जो है सर्वाधिक जनघनत्व है, ठीक है। आप नीचे कमेंट करके बताओ कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का कौन सा डिस्ट्रिक्ट जो है सबसे छोटा है। वहीं न्यू जो प्रथम राज्य है जो सबसे अधिक अनुसूचित जाति है जहाँ पे, वह है गया, और सबसे कम अनुसूचित जाति वाला डिस्ट्रिक्ट भी शिवहर है। ठीक है, ध्यान में रखना। आगे बढ़ते हैं, कुछ अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, ध्यान में रखना। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति की संख्या के मामले में पश्चिम चंपारण जो है अर्थात वेस्ट चंपारण, ये प्रथम स्थान पे है। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला की बात करें तो यह पटना है, और सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला की बात करें तो ये पूर्वी चंपारण है। तो ये थे आ, Bihar census 2011 से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर जो आपके एग्जाम्स के लिहाज से, चाहे वो बीपीएससी हो, बीएसएससी हो या बीपीएसएससी हो, सबके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। I hope कि आपको कंटेंट अच्छा लगा होगा, वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा देना, और बेल का आइकन दबाने के बाद जो ऑल नोटिफिकेशन वाला आता है ना उसको ऑन कर देना, ताकि कोई भी आ, वीडियो हमारे तरफ से अप, अपलोड किया जाए तो आप तक आसानी से पहुंच सके। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।